श्री स्वामी जी महाराज की कृपा से, परम पूज्य श्री प्रेम जी महाराज की कृपा से, देवादिदेव श्री राम के आशीर्वाद से इंतजार की घड़ियां समाप्त हो रही हैं। आने वाले रविवार को पैंसठवां राम नाम अखंड जप महायज्ञ भक्ति भाव पूर्ण भावना के साथ यहां Shri Ram Sharnam Shri Ram park civil lines Ludhiana में आरंभ होगा। यह यज्ञ आठ दिसंबर को रविवार को, आने वाले रविवार को आरंभ हो जाएगा। इक्कीस दिन रात्रि निरंतर यहां पर अखंड जाप चलता रहेगा। ये यज्ञ देवाधिदेव श्री राम स्वयं अपनी सर्व कलाओं सहित विद्यमान रहेंगे, अवतरित रहेंगे, हमारे सम्मुख विराजमान रहेंगे। श्री अधिष्ठान अपनी पूर्ण शक्तियों सहित अपने सम्मुख आए जो भी उपासक जाप करने के लिए, नमन करने के लिए इस यज्ञ में सम्मिलित होगा, वह देवादिदेव की कृपा को अवश्यमेव प्राप्त कर लेवेगा, इसमें रत्ती भर भी संशय नहीं है। फिर परम पूज्य श्री स्वामी जी महाराज स्वयं इस यज्ञ की अध्यक्षता पर विराजमान रहेंगे। परम पूज्य श्री प्रेम जी महाराज सारे यज्ञ की रक्षा के लिए स्वयं सारे यज्ञ की बागडोर अपने हाथ में ले लेवेंगे। हम तो केवल इसमें सम्मिलित होकर के उनकी कृपा को, उनके आशीर्वाद को और नाम जाप को करने के लिए भक्ति भाव पूर्ण भावना के साथ सम्मिलित होना हमारा कार्य है। बाकी का कार्य गुरुदेव के अपने हाथ में होगा। परम पूज्य श्री स्वामी जी महाराज बार-बार जो प्रेरणा देते रहे हैं अपने जीवन काल में और आज तक, हे मानव तू सत्संग में आया कर। क्यों? क्यों गुरु महाराज बार-बार सत्संग में सम्मिलित होने के लिए प्रेरणा दिया करते?
फिर सत्संग में आकर महापुरुषों के मुख से जो नाम की महिमा का वर्णन होता है उसको तू सुन, तू समझ, विचार कर और अपने जीवन को उस अनुसार चलाने का प्रयत्न कर। क्यों? कर्म प्रधान जगत जन जाना। ये मानव जीवन सुख अथवा दुख अपने कर्मों पर निर्भर करता है। विचार करना बार बार कहा जाता है, सत्संग में आओ, जाप करो। क्यों करो? कर्म प्रधान जगत जन जाना। यह जगत उस विधाता का नियम है, विधान है, जैसा कर्म करे जन कोई, वैसे फल पाता है सोई। मानव अंधा धुंध हो बन अन्यायी, करे पाप की बहुत कमाई। अंधा धुंध हो करके अनुचित ढंग से जो कार्य किया जाता है वह पाप की कमाई बन जाता है, और वह पाप की कमाई फल बेला पछतावे ऐसे, विष भक्षण को बालक जैसे। जब उन बुरे कर्मों का फल मिलता है तब मानव बहुत पछताता है। किनके लिए तू पिट पिट के मर रहा है? किनके लिए तू धन दौलत अन्याय से, कुरीति से, लोभ से, लालच से एकत्रित करने में लगा हुआ है। गुरु महाराज ने कहा सत्संग में आकर, महापुरुष की शरण में आकर, क्योंकि ये जो माया का जाल है, माया के जाल में मनुष्य हमेशा फंसा रहता है। बार बार जो प्रेरणा दी जाती है, सत्संग में आओ, जाप करो। कोई कहेगा क्या लाभ है? लाभ जिसकी कभी आपने आकांक्षा भी नहीं की है। ना आने वाले, ना जपने वाले किस किस कठिनाई में, विपदा में ग्रस्त हो जाते हैं। ये सत्संग, ये नाम जाप उस विपदा से बचाता है, उस कठिन परिस्थिति में प्रवेश ही नहीं होने देता। मानव के ये समझ आ जाता है कि यह अनुचित कार्य मुझे नहीं करना है, क्योंकि कर्म का जो सिद्धांत है वह अटल है। जैसे कर्म करे जन कोई, वैसे फल पाता है सोई।
पुराणों में कथा आती है, एक व्यक्ति हत्याएं करता, धन लूटता और अपने परिवार को पालन पोषण में लगा रहता। देव कृपा से महापुरुष का मिलाप हो गया। जब उसको भी उसने प्राणहीन करना चाहा, उसका धन छीनना चाहा, तो उस महापुरुष ने प्रश्न कर दिया, ये तू किसके लिए करता है? कहता, मैं धन संग्रह करता हूं, अपने परिवार के लिए करता हूं। कहते, ये तेरा बुरा कर्म है। पहले हर एक कर्म का फल, जो जैसा कर्म करेगा उसको वैसा ही फल अवश्य प्राप्त हो जाएगा। यह तेरा बुरा कर्म अपने परिवार के लिए, अपने संबंधियों के लिए, और यह उपार्जन तेरे किसी काम ना आवेगा। इसकी सजा तुझे अकेले को भुगतने पड़ेगी। पहले घर वालों से पूछ ले, जब मुझे इन कुकृत कर्मों की सजा सुनाई जाएगी, क्या तुम मेरे भाग्य का तू उस दुख को प्राप्त करेगा? घर चला गया, पत्नी से कहा, मैं तुझे इतने सुख आराम में रखता हूं, जिस दिन मुझे इस कुकर्मों की सजा होगी क्या तू भुगतेगी? हे देव, मैंने कब कहा तू अत्याचार से, अन्याय से धन को उपार्जन कर? मैंने कब कहा? ये तू अपने भावों से अपने कर्म करके कर रहा है। वह देवी राम भक्त, ये निश्चय रखो पतिदेव, अपने किए कर्मों का परिणाम आपको स्वयं भुगतना होगा। पुत्र के पास चले गए, एक एक संबंधी के पास चले गए, सबने कह दिया कि कर्म का सिद्धांत अपने कर्मों को तो मानव स्वयं भुगतेगा। कांप गया, शरण में आ गया उन महापुरुषों की कि मुझे सन्मार्ग दो। तब गुरु महाराज ने वर्णन किया, हे मानव, अपना कर्म सुधार ले, अपना जन्म सुधार। ये माया का जंजाल बहुत जटिल है, इसमें फंस करके मानव नित्य प्रतिदिन उस दलदल में धंसता चला जाता है, जहां अंत में कष्ट है, तकलीफ है, दुख है और संतापना है। इससे बचने के लिए गुरु महाराज ने कहा, हे साधक, सत्संग, सत्संग में तुझे वह ज्ञान प्राप्त हो जाएगा। पहले तो तेरे कर्म, इसका ज्ञान सत्संग में मिलेगा। गुरु महाराज वर्णन करते हैं, विचार करना, प्रत्येक कर्म करता, प्रत्येक कर्म करता अपनी इच्छा से अथवा किसी की प्रेरणा से कर्म किया करता है, अपने हाथ से, अपने पांव से, अपनी वाणी से, अपने भावों के साथ। इष्ट सुकृत कर्म, अनिष्ट बुरे कर्म, या तो इच्छा से करेगा या किसी के कहने पर करेगा। परंतु अब राग, द्वेष और मिल जाए, और मिल जाए, और मिल जाए, जब ये राग हो जाता है, खिंचता है मानव माया की ओर, या किसी द्वेष भाव से काम करता है, यह निश्चित रूप से कर्ता को कष्ट देने का कारण हो जाएगा। यह सत्संग में पता चलेगा। जैसे कर्म करे जन कोई, वैसे फल पाता है सोई। परम पूज्य श्री स्वामी जी महाराज ने कहा, मनुष्य जैसे कर्म करता है उसके अंतःकरण पर उन कर्मों के वैसे संस्कार अंकित हो जाते हैं। वे संस्कार समय पाकर, समय पाकर फल का रूप धारण कर लेते हैं।